हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल Best notes tutorial में। तो आज का जो टॉपिक है वो है उत्तराखंड एक ऐतिहासिक संक्षिप्तीकरण भाग दो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आपका पहला प्रश्न है, राज्य के किस प्रागैतिहासिक पुरा स्थल से पाँच किलो का मुखौटा मिला है? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, मलारी। मलारी गांव के बारे में हम पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। यदि आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी तो उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। किस प्रागैतिहासिक स्थल के शैलचित्र में योग मुद्रा में मानव का चित्रण किया गया है? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, फलसीमा। फलसीमा अल्मोड़ा जनपद में स्थित है। यहाँ के योग तथा नृत्य मुद्रा वाली मानवाकृतियाँ मिली हैं, जिसमें योग मुद्रा में मानव का चित्रण किया गया है। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। उत्तराखंड के इतिहास के प्रमुख स्रोत हैं, यानी कि उत्तराखंड के प्रमुख स्रोत कहाँ से मिलते हैं? तो, तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, पौराणिक ग्रंथ से। पौराणिक कथाओं में ज्ञान, सत्य घटनाओं तथा कल्पना का सम्मिश्रण होता है। पुराण ज्ञानयुक्त कहानियों का एक विशाल संग्रह होता है। पुराणों को वर्तमान युग में रचित विज्ञान कथाओं के जैसा ही समझा जा सकता है। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से त्रिशूल लेख कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, ए और बी दोनों, यानी कि गोपेश्वर एवं बाड़ाहाट से। गोपेश्वर के रुद्र शिव मंदिर के त्रिशूल लेख में दो राजाओं, यानी कि दो राजा थे जो नागपति नाग व अशोक चल के लेख हैं। छठवीं सदी में नागपति नाग ने इस क्षेत्र को जीता था तथा बारहवीं सदी में पश्चिम नेपाल के राजा अशोक चल ने इस क्षेत्र को जीता था। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। पाली भाषा के बौद्ध साहित्य में उत्तराखंड क्षेत्र के लिए प्रयुक्त शब्द है। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, हिमवंत। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। मनुष्यों के आदि पूर्वज मनु का निवास स्थान व धनाधिपति कुबेर की राजधानी कहाँ थी? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, अलकापुरी। हिंदू धर्म के अनुसार एक पौराणिक नगर है। यह यक्षों के स्वामी धन के देवता कुबेर की नगरी है।
महाभारत में इस नगरी का उल्लेख यक्षों की नगरी के रूप में आता है। इस नगरी की तुलना देवों के राजा इंद्र की राजधानी से की जाती है। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, प्राचीन ग्रंथों में अलकनंदा उद्गम से बद्रिकाश्रम के बीच के क्षेत्र को क्या कहा गया है? तो वो कहा गया है ऑप्शन सी, अलकापुरी। यानी कि प्राचीन ग्रंथों में अलकनंदा उद्गम से बद्रिकाश्रम के बीच के क्षेत्र को अलकापुरी कहा गया है। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, भगवान श्री रामचंद्र जी ने अपने अंतिम समय में किस स्थान पर तपस्या की थी? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, देवप्रयाग में। देवप्रयाग में भगवान राम का एक मंदिर है और ऐसी मान्यता है कि भगवान राम ने अपने अंतिम समय में यहाँ पर तपस्या की थी। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन जो है वो है, अपने अंतिम समय में लक्ष्मण जी ने तपस्या कहाँ की थी? तो वो की थी लक्ष्मण जी ने अपने अंतिम समय में तपोवन में, ऑप्शन सी, तपोवन में। टिहरी गढ़वाल जिले में लक्ष्मण जी ने जिस स्थान पर तपस्या की थी उसे तपोवन कहा जाता था, कहा जाता है। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। केदारनाथ को प्राचीन ग्रंथों में क्या कहा गया है? ऑप्शन ए, सही आंसर होगा ऑप्शन ए, भुरुंगतुंग। महाभारत के वन पर्व में हरिद्वार से केदारनाथ तक के यात्रा में पड़ने वाले स्थान का वर्णन मिलता है, यानी कि भुरुंगतुंग में तक के यात्रा में पड़ने वाले स्थानों का वर्णन मिलता है। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। बसंत देव के बाद कार्तिकेयपुर राजवंश पर किस परिवार की सत्ता स्थापित हुई? तो वो हुई ऑप्शन बी, खरपरदेव वंश की, खरपरदेव। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। खरपरदेव वंश के बाद कार्तिकेयपुर में किस वंश की सत्ता स्थापित हुई थी? तो वो हुई थी आपके निम्बर वंश की, ऑप्शन बी। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। सम्राट भरत का जन्म कहाँ हुआ था? तो वो हुआ था सम्राट भरत का जन्म कण्वाश्रम में हुआ था। भरत प्राचीन भारत के एक चक्रवर्ती सम्राट थे जो कि राजा दुष्यंत तथा रानी शकुंतला के पुत्र थे। उनके पिता का नाम दुष्यंत तथा माता का नाम शकुंतला, अतः एक चंद्रवंशी राजा थे। भरत के बल के बारे में आप लोगों ने सुना ही होगा कि वह बाल्यकाल में वन में खेल ही खेल में अनेक जंगली जानवरों को पकड़कर या तो पेड़ों से बांध देते थे या फिर उनकी सवारी करने लगते थे। अतः भरत के नाम से ही हमारे देश का नाम भारत पड़ा। तो अगले क्वेश्चन है, निम्बर वंश का वह शासक कौन था जिसने समस्त उत्तराखंड को एक सूत्र में बांधना चाहा? तो वो था इष्टगणदेव। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, जागेश्वर में किस शासक ने नव दुर्गा, महिषमर्दिनी, लकुलिश तथा नटराज आदि मंदिरों का निर्माण कराया था? तो वो कराया कराया था आपके ऑप्शन से इष्ट गणदेव ने। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। पांडुकेश्वर ताम्रपत्र में किस शासक को कली कलंक पंख में मग्न धरती के उद्धार के लिए बरावतार बताया गया है? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, ललित सूरदेव। पांडुकेश्वर ताम्रपत्रों में इसे काली कलंक पंख में मग्न धरती के उद्धार के लिए बराहवतार के समान बताया गया है, यानी कि बारह अवतार के समान बताया गया है। ललित सूरदेव की सर्वाधिक ताम्रपत्र प्राप्त हुए हैं। ललित सूर एक महान निर्माता था। इसके समय में कार्तिकेयपुर साम्राज्य की सीमाओं का सर्वाधिक विस्तार हुआ था। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। कुमाऊं क्षेत्र पर कत्यूरियों के बाद किसके नेतृत्व में चंद्र राजवंश की सत्ता स्थापित हुई? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, सोमचंद। अगला क्वेश्चन है, चंद्रवंश के किस शासक ने रेशम और रेशम वस्त्र का उत्पादन शुरू करवाया था? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, इंद्रचंद। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। उन्नीसवीं शताब्दी के अंतिम चरण से पंद्रह ईस्वी तक चंदों की राजधानी कहाँ थी? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, चंपावत। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। पंद्रह ईस्वी में चंद्रवंश के किस शासक ने अपनी राजधानी चंपावत से अल्मोड़ा बनाई? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, ए और बी दोनों, यानी बलदेव ने और बालो कल्याण चंद ने। तो दोस्तों, हमसे जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले दिन अगले टॉपिक पे, नए दिन में नए टॉपिक में। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.